Hey guys welcome to the Android Guide channel and आज का ये जो वीडियो है वो OnePlus Buds versus Mi True Wireless Earphone 2 का कंपेयर होने वाला है। और इन दोनों कंपैरिजन में आपको पता चल जाएगा कि कौन सा ईयरफोन जो है वो बेस्ट होने वाला है, कौन सा टी वी एस ईयरफोन जो है वो आप परचेज कर सकते हैं और इसका प्राइस रेंज क्या है और आपको इसमें क्या क्या फीचर्स मिलते हैं, वो सारा कुछ जो है वो मैं आज इस वीडियो में इन डिटेल में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बट उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तब आप तक नोटिफिकेशन पहुंच सके। सो गाइस, सबसे पहले बात आती है साउंड के मामले में इन दोनों में आपको क्या क्या मिलता है। तो OnePlus Buds में आपको जो है वो 13.4 mm का ड्राइवर जो है वो आपको मिलता है और वहीं आपको मी के ईयरफोन जो है वो Mi True Wireless Earphone 2 में आपको जो है वो 14.2 mm का डायनेमिक ड्राइवर जो है वो एक लार्ज डायनेमिक ड्राइवर जो है वो देखने को मिलता है। तो ड्राइवर के मामले में जो है आपको 14.2 mm का डायनेमिक ड्राइवर जो है वो आपको मी में आपको बड़ा मिलता है, वहीं आपको OnePlus में 13.4 mm का डायनेमिक ड्राइवर जो है वो आपको मिलता है। और अब साउंड क्वालिटी में बताता हूँ तो आपको जो है वो OnePlus Buds में आपको डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिलता है। वहीं आपको MI के ट्रू वायरलेस ईयरफोन में आपको जो है वो LHDC audio support मिलता है, जिसमें आपको इमर्सिव साउंड क्वालिटी जो है आपको देखने को मिलेगा बिना कोई लैग के, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और गाइस अब बात करते हैं लो लेटेंसी के बारे में। तो लो लेटेंसी जो है वो आपको OnePlus Buds में देखने को मिलता है। वहीं आपको जो है वो Mi के ट्रू वायरलेस ईयरफोन 2 में आपको लो लेटेंसी का फीचर जो है वो नहीं मेंशन किया गया है। लो लेटेंसी होने से ये होता है कि अगर आप उसको लगाकर लो लेटेंसी वाला ईयरफोन है और उसको आप लगाकर गेमिंग करते हैं तो आपको जो है वो लैग जो है आपको फील नहीं होगा। अगर आप गेमिंग करते हैं तो जो भी आपके स्क्रीन में हो रहा है वो आपको विद इन उसी टाइम जो है वो आपके ईयरफोन में भी आएगा साउंड। तो इसीलिए जो है वो लो लेटेंसी वाले ईयरफोन जो है वो बनाए जाते हैं। अब बात करते हैं इसके चार्जिंग के बारे में। तो रैप चार्जिंग का सपोर्ट जो है आपको OnePlus Buds में मिलता है। Mi वायरलेस ईयरफोन में भी आपको जो है वो क्विक चार्ज का सपोर्ट मिलता है। तो दोनों ही ईयरफोन के केसेस जो है वो आपको फास्ट चार्जिंग सपोर्टेड है। अब बात करते हैं इसके बैटरी बैकअप के बारे में। तो OnePlus Buds में आपको जो है वो 30 आवर का बैटरी बैकअप मिलता है इसके केस के साथ अगर आप यूज करते हैं तो। और इसके ईयरबड्स अगर फुल्ली चार्ज है तो 7 आवर का जो है वो बैटरी बैकअप मिल जाता है उसमें। और मी के जो वायरलेस ईयरफोन जो है उसमें आपको जो है वो 14 आवर का बैटरी बैकअप मिलता है विद केस। और अगर आप सिर्फ ईयरफोन को यूज करते हो तो 4 आवर का जो है वो आपको बैटरी बैकअप मिलता है सिर्फ ईयरफोन का। दोबारा उसको आप बॉक्स में डालेंगे और दोबारा वो जो है वो चार्ज हो जाएगा। और एक डाउन पॉइंट मुझे ये लगा है मी के ईयरफोन में, उसमें आपको I P X rated नहीं है वो, तो वो स्प्लैश प्रूफ या स्वेट प्रूफ नहीं है। वहीं आपको जो है वो OnePlus Buds में आपको I P X four rated है, तो वो स्प्लैश प्रूफ और स्वेट प्रूफ जो है वो बनता है, जिससे आप जो है वो थोड़े बहुत जो है वो वाटर रेजिस्टेंट हो जाता है। और गाइज इन दोनों ईयरफोन में जो है वो आपको इन्वायरमेंटल नॉइस कैंसिलेशन मिलता है और दोनों ईयरफोन में आपको जो है वो ब्लूटूथ 5 का सपोर्ट मिलता है। दोनों में आपको टच कंट्रोल मिलते हैं और दोनों में जो है वो आपको 10 मीटर का जो है वो वायरलेस रेंज मिलता है। और गाइज ये जो दोनों ईयरफोन है, मी के ट्रू वायरलेस ईयरफोन 2 और OnePlus Buds, ये दोनों जो है वो अपने अपने फ़ोन कंपनीज के ऑप्टिमाइज्ड है, वो एक एम आई यू आई इलेवन से ऑप्टिमाइज्ड है मी वाले, और one plus bud one plus buds जो है वो अपने फ़ोन्स में से ऑप्टिमाइज्ड है। तो जैसे ही इसके जो है वो केस के टॉप को ओपन करते हैं तो आपका जो है वो फ़ोन में पॉपअप आएगा और बहुत ही जल्दी वन टच जो है वो कनेक्टिविटी जो है वो आपको प्रोवाइड कर देगा। सो गाइज इन दोनों में प्राइस डिफरेंस आपको वन थाउजेंड का मिलता है। मी के ट्रू वायरलेस ईयरफोन का जो प्राइस है वो है three thousand nine hundred ninety nine rupees और वहीं आपको जो वो Oneplus Buds में आपको जो आपका जो प्राइस है वो है four thousand nine hundred ninety rupees. तो दोनों में जो है आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस मिलता है। सो गाइज मेरा ओपिनियन ये है कि वन प्लस यहाँ पे बाजी मार लेती है। वन थाउजेंड रुपीज़ अगर आप ज़्यादा देते हैं तो आपको डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिलता है, आई पी एक्स रेटेड हो जाता है, आपको ज़्यादा बैटरी बैकअप मिलता है और साउंड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है, वन टच सपोर्ट है। तो सारा कुछ आपको वन प्लस में मिलता है। वहीं आपको लो लेटेंसी भी मिलता है वन प्लस में। तो अगर मुझे खरीदना हो तो अब मैं वन थाउजेंड रुपीज़ एक्स्ट्रा देकर वन प्लस की तरफ ही जाऊँगा। सो गाइज अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो नीचे कमेंट करें, मैं आंसर ज़रूर दूंगा।